नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। चंदा मामा दूर के, पुए पकाए गुड़ के, ये जो लोरी माँ अपने बच्चे को सुनाती है उसका मतलब अब बदलने वाला है। चंदा मामा अब दूर नहीं रह जाएगा। बस कुछ ही घंटे तो बचे हैं जब Chandrayaan-3 से लैंडर विक्रम निकलेगा और चांद पर अपना कदम रखेगा। सॉफ्ट लैंडिंग के लिए वैज्ञानिक तैयारियों में जुटे हुए हैं और उधर देश भर में इसको लेकर के सबकी नज़रें हैं। पूजा पाठ का दौर शुरू हो गया है कि भारत का ये अभियान सफल हो। देखिए गाजियाबाद में कैसे आर डब्ल्यू ए और मंदिरों में पूजा अर्चना की जा रही है।
का बंदा बना ले। या अल्लाह हम लोगों नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चा ग़ुलाम और उम्मती बना दे। या अल्लाह तमाम बच्चों को जो मिशन है उसमें हमारे साइंटिस्ट को कामयाबी अता फरमा। या अल्लाह Chandrayaan-3 पूरे साथ।
पूरे देश में लोग इसके लिए पूजा अर्चना कर रहे हैं। बता दें कि अभी तक चांद पर कदम रखने वालों में अमेरिका, रूस और चीन शामिल है। भारत यदि इस अभियान में सफल होता है तो वो क्लब 4 में शामिल हो जाएगा, यानी चौथा देश बन जाएगा। अभी तक किसी भी देश ने चांद के दक्षिणी छोर पे कदम नहीं रखा है। भारत का अभियान सफल होता है, मिशन सफल होता है तो भारत वो पहला देश बनेगा कि चांद के दक्षिणी छोर पे यानी south pole पे अपना वो विक्रम लैंडर उतारेगा। चांद से जो हमारा यान है उसकी दूरी महज अब 25 किलोमीटर या उससे भी कम है। लगातार वो चक्कर लगा रहा है। गति को नियंत्रित करने के लिए अब कोशिशें शुरू हो गई है ताकि गति को कम किया जाए। सॉफ्ट लैंडिंग में होगा क्या कि जो लैंडर है विक्रम, वो रोवर को लेकर के नीचे उतरेगा। नीचे उतरने से मतलब चांद की सतह पर उतरेगा और लैंडिंग सही साबित होती है तो फिर उतरने के आधे घंटे के अंदर उसके पेट से रोवर निकलेगा जिसकी, जिसका जो वजन है वो 26 किलोग्राम है। रोवर ही है वो जिसका नाम प्रज्ञान है, यानी कि बुद्धिमान ज्ञानी। वो चांद की सतह पे चक्कर लगाएगा, यानी कि घूमेगा, अपने कदमों से चहलकदमी करेगा और ये पता लगाएगा कि यहाँ पे क्या-क्या है, पानी है, बर्फ है, मैग्नीज है, लोहा है, क्या-क्या है।
और वहाँ से वो लैंडर को और फिर जो है प्रोपल्सन जो मॉड्यूल है उसको मैसेज जाएगा, जहाँ से कि डीप सेंटर बेंगलुरु को मैसेज जाएगा और यहाँ पे साइंटिस्ट जो है उसका अध्ययन करेंगे। चाँद पर जो पृथ्वी का दिन है चौदह दिन, उसके बराबर एक दिन होता है, एक रात होती है। यही वजह है कि तेईस अगस्त को चुना गया है, क्योंकि तब वहाँ पर सूर्योदय होगा, यानी कि दिन होगा, और दिन में जो है ये लैंडिंग कराने में और रिसर्च करने में जो मैसेज आएगा या जो रोवर घूमेगा उस सब पूरी प्रक्रिया में आसानी रहेगी। तो अब देखते हैं कि कल क्या होता है। सब कुछ अच्छा अच्छा होगा, ऐसी उम्मीद करनी चाहिए, ऐसी कामना करनी चाहिए और ऐसी प्रार्थना करनी चाहिए। रहिए बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.